Hello, good evening, नमस्कार, आदाब। एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy studios channel पे, which is a part of Unacademy. So हम लोग यहाँ पे आगे स्टार्ट करने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है कि पूरी आपकी एक रिवीजन सीरीज़ चल रही है। जितने भी क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं इस टाइम पे, जो आपका पेपर हो रहा है उसके बेसिस पे हर एक पॉइंट को यहाँ पे कवर किया जा रहा है। तो हम लोग यहाँ पे पूरा सेशन स्टार्ट करेंगे और देखेंगे ज़रा कि कौन कौन से आज क्वेश्चंस होने वाले हैं sports के सेक्शन से। तो एक काम सबसे पहला जो होता है वो ये है कि क्लास के लिंक को अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा, so that rest of the people can also join. Okay, now come to the point. आते हैं ज़रा सवालों का सिलसिला करते हैं शुरू। हाँ जी, सबसे पहली चीज़ तो आप ये ध्यान रखिएगा कि सुबह का क्लास आपका जो पाँच बजे चल रहा है वहाँ पे आपको लूसेंट का रिवीजन कराया जा रहा है। मैंने ऑलरेडी लूसेंट में से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको पढ़ा के रखे हुए हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जब पढ़ाओ तब उनको होश नहीं होता है, क्योंकि उनको लगता है कि एग्ज़ाम के दो दिन पहले पढ़ लेंगे अगर हम तो शायद हम मार्च पे अपना घर बना सकते हैं। तो कोई बात नहीं, ऐसा होता है, नो इश्यूज़। तो उन्हीं के लिए यहाँ पर इस सीरीज़ को शुरू किया गया है। ये क्लास आपकी सुबह पाँच बजे इसी चैनल पे होती है, इसको देख लिया करिए दिन भर में कभी भी समय निकाल के। सेकेंडली, करंट अफेयर्स का क्लास। बहुत सारे बच्चे अभी इस टाइम पे फेस्टिव मोड पे जा चुके हैं और बहुत सारे ऐसे हैं जिनको ऐसा लग रहा है कि भैया आज तो पेपर है, आज तो क्लास नहीं देखेंगे। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं, सबके साथ होता है यार। हम लोग जब पढ़ा करते थे तो हमारे साथ में भी होता था, लगता था कि यार आज तो पेपर है, आज तो क्लास नहीं करेंगे, है ना। लेकिन पता है वहीं पे प्रॉब्लम हो जाती है। क्यों? क्योंकि ये जो आपका करंट अफेयर्स का क्लास है ये आपको करंट तो बताता ही है, लेकिन उसके साथ में आपके जो बेसिक फैक्ट्स होते हैं, जो आपका स्टैटिक पार्ट होता है, जो आपका मैपिंग का सेक्शन होता है, वो भी आपको कराया जाता है। तो कोशिश किया करिए कि ये जो समय है ये समय आप अपने शेड्यूल में से निकाल लिया करिए, क्योंकि पेपर भी जो है वो नौ, साढ़े नौ, दस ऐसे ही पेपर आपके होते हैं। तो ये टाइम आपके लिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल है, don't miss this time period, ठीक है। सेकेंडली, आपके दो स्पेशल क्लासेस होते हैं, एक साढ़े दस बजे होता है, एक दो बजे होता है। ये जो क्लासेस हैं इनमें आपका दो हज़ार उन्नीस, बीस एंड इक्कीस के करंट अफेयर्स को रिवाइज कराया जा रहा है। अगर क्लासेस नहीं करी हैं तो most welcome to the class, क्योंकि नहीं करोगे क्लास तो दिक्कत हो जाएगी, आप भी जानते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। All set? If all set तो एक बार से कमेंट बॉक्स के अंदर पिन कर दीजिएगा ताकि हम यहाँ पे इसकी शुरुआत कर पाएँ। sports के बेसिस पे आपके सारे क्वेश्चंस होंगे, जितनी जल्दी आप सॉल्व कर पाओगे उतनी जल्दी आपकी छुट्टी हो जाएगी, ठीक है। पहला question, stopper is a term, ये कौन से खेल के अंदर इस्तेमाल किया जाता है? अभी कुछ दिन पहले की बात है, मैंने आपको बताया था कि जो क्रिकेट है इसके अंदर जो बेस्ट मेन और बेस्ट विमेन शब्द का इस्तेमाल होता है, इस शब्द को चेंज कर दिया जाएगा और बेटर वर्ड का इस्तेमाल किया जाएगा। तो अभी इन फ्यूचर ये चेंज होने वाला है, बट फिलहाल स्टॉपर शब्द जो है वो कौन से खेल में इस्तेमाल होता है, तो फुटबॉल के अंदर इसका यूज़ किया जाता है। क्वेश्चन, अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि फीफा अंडर सेवनटीन वाला जो है इसका आयोजन भारत के अंदर होना है। इसका जो एक मैस्कॉट है वो लॉन्च कर दिया गया है। मैस्कॉट का नाम क्या है कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि वो है Asiatic lioness. Answer comment box के अंदर। अगला, what is the distance of marathon race? Marathon race के ऊपर आपने देखा होगा कि यूजुअली क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, तो कहा जा रहा है कि इसका जो डिस्टेंस होता है वो डिस्टेंस कितना होता है, तो इसका करेक्ट आंसर बनेगा छब्बीस पॉइंट टू माइल्स का डिस्टेंस यहाँ पर होता है when we say marathon race. Next question पे आओ। अगला, in term time trial, time trial जो है ये शब्द इसमें से कौन से खेल के साथ में जुड़ा हुआ है? अभी आपने देखा था कि जो लाइक जूनियर शूटिंग चैम्पियनशिप हुई थी वो कहाँ पे हुई थी? लाइमा के अंदर हुई। उसके अलावा आपने देखा कि uh, जो आपका वो हो रहा था बैडमिंटन के लिए और टेबल टेनिस के लिए जो टूर्नामेंट्स है वो भी अभी कंडक्ट किए जा रहे थे। अब ये कौन से वाले sports के अंदर यूज़ होता है? तो ये साइकिलिंग के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। जो टर्म है इनको बहुत अच्छी तरीके से याद रखिएगा। अगला, the term क्या चौकर, ये शब्द किसके अंदर इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पोलो के अंदर इसका यूज़ किया जाता है। ओके, मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर ये भी बता दीजिएगा कि क्या कोई एक ऐसा क्लास भी ले लें जिसके अंदर आपको बता दें कि कौन से sports में कौन कितने प्लेयर होते हैं। क्या ऐसे क्लास की ज़रूरत है? क्योंकि यार मैंने पढ़ाया तो है किसी क्लास में, बट मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है मैंने कब पढ़ाया है। तो अगर ऐसा भी कोई क्लास चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। टाइगर वुड्स, ओहो बहुत ही फेमस नाम है, आपने इनका नाम सुना होगा। यू एस ए के अंदर तो इनका नाम बहुत ही ज़्यादा फेमस था ही बहुत पहले, लेकिन उसके बाद में धीरे धीरे करके इनका जो नाम है वो ऑल ओवर the world हर कोई जानता है। और ये किससे बिलोंग करते हैं? गोल्फ से बिलोंग करते हैं। जैसे कि मैं आपको कहती हूँ ना पंकज अडवाणी, जब पंकज अडवाणी का नाम आएगा तो आपको हमेशा याद रखना है क्या, या तो बिलार्ड्स या तो स्नूकर, राइट। उसी तरीके से जब भी गोल्फ का नाम आएगा तो अब इंडिया की तरफ से एक प्लेयर का नाम आपको याद रखना है, वो है अदिति, क्योंकि वो गोल्फ से जुड़ी हुई हैं और अभी हाल ही में जो ओलंपिक्स हुए थे उसके अंदर वो फोर्थ नंबर पे थी। कोई बात नहीं, मेडल नहीं जीता, बट फिर भी she has perform very well, तो उनका नाम भी आपसे पेपर में पूछा जा सकता है। अगला सवाल, the term Duckworth Lewis, समझ गए ये किसके अंदर इस्तेमाल होता है? ईजी है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? क्रिकेट के अंदर यूज़ होता है। मैंने आपको पढ़ाया था डी आर एस सिस्टम जो है यूजुअली ये क्रिकेट के अंदर यूज़ होता है, लेकिन अब इसका जो इस्तेमाल है वो टी ट्वेंटी मैचेस में भी किया जाएगा। विमेंस की कैटेगरी में ये ऑलरेडी यूज़ होता था, लेकिन अब इसको मेंस की कैटेगरी में भी यूज़ किया जाएगा। इसका फुल फॉर्म क्या है कमेंट बॉक्स में आंसर करते हुए चलना। बिल्कुल भी कोई नहीं लिखेगा धोनी रिव्यू सिस्टम, कोई नहीं लिखेगा ये, आपको रियल वाला बताना है। नेक्स्ट पे आइए, the term D O C is associated with, ये शब्द कौन से खेल के साथ में जुड़ा है? तो इसका आंसर हो जाएगा टेनिस के साथ में ये शब्द जुड़ा हुआ है। When we से टेनिस, तो टेनिस के लिए ध्यान रखिएगा, डेविस कप आपको याद रखना है। इसके अलावा मैंने आपको पूरा का पूरा पढ़ा के रखा हुआ है grand slam with the trick, अगर आपने वो क्लास नहीं देखा है तो भाई वो क्लास भी देख लीजिएगा, ठीक है। अगला देखिएगा, the word Chinaman, सुनो चाइना मैन मत बोल देना इसको, कहा जा रहा है कि ये शब्द कौन से sports में इस्तेमाल किया जाता है, तो ये क्रिकेट के अंदर यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट पे आइए, स्निकोमीटर, ये जो है ना ये शब्द कौन से sports से जुड़ा हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर बनेगा क्रिकेट के साथ में ये वर्ड जुड़ा हुआ है। क्रिकेट क्रिकेट हम बार बार कर रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा कि I P L का फाइनल जो है वो अभी I think पंद्रह तारीख को ही है, उसके जस्ट बाद में टी ट्वेंटी स्टार्ट हो जाएगा सत्रह तारीख से। यू ए ई और ओमान में ही इसके मैचेस होंगे, तो ये क्वेश्चन आपसे पुटअप कर सकते हैं। अगला सवाल, the national game of Bhutan, Bhutan का नेशनल गेम क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे आर्चरी। अगर आपसे कहा जाता है कि बांग्लादेश का क्या है तो इसका आंसर बनेगा कबड्डी। ये देखो पूछा भी जा चुका है तो इसलिए आपको ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे आइए, फ्रेंच ओपन, ये जो है ना ये इनमें से कौन से गेम के साथ में जुड़ा हुआ है। हमेशा याद रखना कि when we say grand slam, तो ग्रैंड स्लैम के अंदर चार टूर्नामेंट आते हैं। सबसे पहले भैया ऑस्ट्रेलियन है, उसके बाद में फ्रेंच है, उसके बाद में विम्बलडन है और उसके बाद में यू एस है। तो ये चारों को मिला के ग्रैंड स्लैम कहते हैं। तो फ्रेंच किसका हिस्सा हो गया, टेनिस का ये पार्ट बनेगा। फ्रेंच ओपन जो है ये हमेशा कौन से ग्राउंड पे होता है, तो ये क्ले कोर्ट पे खेला जाता है। एंड क्ले कोर्ट के बादशाह के नाम से किसको जानते हैं, तो this is one and the only, कौन हो जाएंगे, रोजर फेडरर हैं? नहीं, ये हैं कौन, राफेल नडाल यार, और कौन है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, the term double fault ये कौन से खेल के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर बनेगा टेनिस के अंदर शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। कबड्डी मैंने आपको बता दिया। वॉलीबॉल, ऑलवेज रिमेंबर, क्या मेरा क्वेश्चन है, ठीक है, क्या नेपाल का जो नेशनल sports है वो वॉलीबॉल है, हाँ या ना, कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन करके बताओ। अगला सवाल, the term reverse sweep is related to, reverse sweep, या ये तो बहुत नॉर्मल सी बात है, हम लोगों ने अक्सर सुना हुआ है, जैसे कि <clears throat> महिला जयवर्धने जो कि श्रीलंकन प्लेयर हैं वो काफ़ी ज़्यादा इस शॉट को खेलते हैं, या आपने सुना होगा कि लाइक लसित मलिंगा है ना, वो काफ़ी ज़्यादा जब अपनी बॉल इतनी आड़ी तिरछी फेंकते हैं तो ऐसे ही वहाँ पे shorts पड़ते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, क्रिकेट के साथ में शब्द जुड़ा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ, love, oh my god ma'am, is associated with which of the following game, ये कौन से गेम के साथ में जुड़ा है? मैम ये कोई गेम वेम नहीं है मैम, हमें तो बस ऐसे ही पता है ना, लेकिन सुनो ये गेम के साथ में जुड़ा हुआ है। इसका करेक्ट आंसर होगा टेनिस के अंदर शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। सवाल मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर फटाफट लिखते हुए चलो कि अभी हाल ही में सानिया मिर्ज़ा जो हैं इन्होंने भी एक टूर्नामेंट जीता है, उस टूर्नामेंट का नाम क्या है? विमेंस डबल में इन्होंने वो जीता था, आंसर करके बताओ उसका नाम क्या है। अगला सवाल, Libero is related to which sports? ये किसके साथ में जुड़ा हुआ है? तो ये वॉलीबॉल के साथ में जुड़ा हुआ है। अच्छा, इंडिया का अगर मैं आपसे नेशनल sports पूछूं तो आप आंसर क्या करोगे? हॉकी बोलोगे या क्रिकेट बोलोगे या कहोगे कुछ भी नहीं? कमेंट बॉक्स में लिखते हुए चलो। चलिए अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। In which sports is playing with the left hand not allowed? इसमें से कौन सा ऐसा खेल है जिसमें अगर आप लेफ्ट हैंड से खेलते हो तो आपको वहां से कहा जाएगा टाटा बाय? कौन सा वाला sports हो जाएगा? तो इसका आंसर बनेगा polo. Okay, one more thing, आप लोगों ने सुना होगा कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में सुना होगा, राइट? और वहाँ पे आपने सुना भी होगा कि पोलो खेलते हुए उनकी डेथ हो गई थी। तो भाई पोलो sports जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन हमारे देश के अंदर जो एक sports की शुरुआत हुई है वो कौन सा है? चेस है। कई बार सवाल बन जाता है कि चेस जो है ये कौन सी कंट्री से शुरू हुआ, तो इसका करेक्ट आंसर बनेगा इंडिया से ये sports शुरू होता है। ग्रैंड स्लैम, अब मैंने अभी आपको बताया था कि ये जो टर्म है ये किसके साथ में जुड़ा हुआ है, इसके अंदर चार टूर्नामेंट आते हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? टेनिस के साथ में ये जुड़ा हुआ है। अगला, डंक शॉट, ये वर्ड इनमें से कौन से sports के साथ में जुड़ा हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे बास्केटबॉल के साथ में ये जुड़ा हुआ है। बास्केटबॉल से आपको याद रखना है, मैं नहीं बताऊंगी आप बताओगे। हॉल ऑफ फेम के अंदर अभी हाल ही में एक प्लेयर को जोड़ा गया है और वो जो प्लेयर थे वो यू एस ए से बिलोंग करते थे, जिनकी अभी हाल ही में डेथ हुई थी और वो कहाँ जा रहे थे ना चॉपर से, वो क्रैश कर गया था, उनकी बेटी भी उनके साथ में थी। वो sports प्लेयर का नाम बता दो, वो बास्केटबॉल के साथ में उनका नाम जुड़ा हुआ है। अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि नेशनल बास्केटबॉल जो एसोसिएशन है उन्होंने अपना एम्बेसडर भी चुना है इंडिया के अंदर, और वो कौन है? वो है रणवीर सिंह। तो ऐसे क्वेश्चन जब पेपर में बनते हैं ना तो प्लीज़ तैयार रहना कि आपको आंसर गलत नहीं करना है, ठीक है। अगला, home run is related to which sports, ये नाम किसके साथ में जुड़ा हुआ है? तो ये बास्केटबॉल के साथ में नाम जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट पे आइए, the term dribbling is related to which sports, ये शब्द कौन से sports के साथ में जुड़ा हुआ है? तो इसका आंसर बनेगा ब्रिज नाम का जो एक sports होता है उसके साथ में ये टर्म जो है वो जुड़ा हुआ है। I will try my best कि एक ऐसा भी क्लास आपके लिए ले लें, वैसे मैंने पढ़ाया हुआ है बट I don't know आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, कि कौन सी कंट्री का कौन सा नेशनल sports है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। टारगेट, ये शब्द कौन से sports के अंदर इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आर्चरी। और आर्चरी के लिए याद रखिएगा कि झारखंड की एक प्लेयर हैं जिनका नाम सबसे ज़्यादा फेमस है पूरे भारत के अंदर, वो sports पर्सनालिटी कौन है, उनका नाम कमेंट बॉक्स में आंसर करो, क्योंकि वो रांची से बिलोंग करती हैं। सुनो, धोनी मत बोल देना, ठीक है। आर्चरी प्लेयर पूछा हुआ है मैंने, क्रिकेट प्लेयर नहीं पूछा हुआ है। अगला, बंकर, ये तो बहुत ही कॉमन है, ये शब्द कौन से sports में यूज़ होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गोल्फ के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, Half Nelson is usually used in which sports? इसका इस्तेमाल कौन से sports के अंदर किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा रेसलिंग के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है। रेसलिंग में आपने देखा होगा फ्री स्टाइल होता है या रेसलिंग में डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं। तो यहाँ पे देखो बजरंग पुनिया का नाम है, या फीमेल कैटेगरी में आप देखेंगे विनेश फोगाट का नाम आता है, या आपने देखा होगा रवि दहिया का नाम है। तो ये कुछ ऐसे नाम है ना जहाँ पे पूछ लेता है कि ये पर्टिकुलर प्लेयर जो है वो कौन से sports से बिलोंग करता है, तो वो भी सीन आपको पता होना चाहिए। अब ये मत कहना कि मैम पता होना चाहिए, बताओगे तभी तो पता होगा। भैया हम पढ़ा चुके हैं, ठीक है, इसलिए कह रहे हैं पता होना चाहिए, राइट। अगर आप सारे क्लासेस नहीं करोगे तो फिर दिक्कत की बात है ना, क्योंकि हम एक ही क्लास में कितना आपको बताएंगे। चलिए अगला देखिएगा, Tobogganing is a widely used term in which sports? इसका इस्तेमाल कौन से sports में किया जाता है? स्काइंग में किया जाता है। आपको ध्यान होगा कि ये जो स्काइंग वाला sports है ये यूजुअली इंडिया में लद्दाख या जम्मू एंड कश्मीर के एरिया पे होता है, स्पेशली गुलमर्ग वाले एरिया पे ये परफॉर्म किया जाता है। अगला, which one of the following term is related to the game of the table tennis? Table tennis के साथ में क्या एक sports पर्सनालिटी का नाम जुड़ा हुआ है जिनका नाम अवनी है? हाँ या ना, कमेंट बॉक्स के अंदर आंसर करके बताओ। आज है क्या? अष्टमी। सुनो मंजुलिका आ सकती है, आज अष्टमी है और अवनी भी लिख दिया है मैंने। अच्छा चलो जोक्स अपार्ट, मुझे आंसर करके बताओ कि क्या टेबल टेनिस प्लेयर हैं अवनी, जिन्होंने अभी हाल ही में पैरा ओलंपिक्स के अंदर दो मेडल जीते थे और इनको अभी हाल ही में किसी एक स्टेट के अंदर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के लिए ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया गया है। ये सारी रामायण जो मैंने तुमको सुनाई है ये पूरी पूरी कहानी हम सुबह के क्लास में पढ़ा चुके हैं, इसलिए मैंने आपसे एक क्वेश्चन पुटअप किया है। तो जो बच्चे ऐसे होते हैं ना जो आके कहते हैं कि मैम आंसर भी बता दिया करो, तो बेटा क्लास में आने की होती है, समझ रहे हो? क्योंकि अगर हम हम ही हर बार हर आंसर बताते रहेंगे, हम ही हर बार हर क्वेश्चन पूछेंगे, तो आप कब आंसर करोगे? Okay, so this is a thing जो आपको आंसर करना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा pen hold grip is the right answer. अगला, marksmanship is related to which sports? तो इसका करेक्ट आंसर बनेगा शूटिंग के साथ में ये शब्द जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट पे आइए, first pull, second pull and the third pull, ये शब्द कौन से sports के अंदर इस्तेमाल किया जाता है? देखो हॉर्स राइडिंग का अगर सवाल बनेगा तो आपसे आ, सवाल जो है वो फवाद मिर्ज़ा के ऊपर पूछ सकते हैं, because he was the first one, वो सबसे पहले घुड़सवार थे जिन्होंने ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई किया था। एक तो क्वेश्चन वो तुमसे पूछ सकते हैं। अगला देखो, इसका आंसर बनेगा वेट लिफ्टिंग। अब वेट लिफ्टिंग में मीराबाई चानू के ऊपर सवाल तो बनना ही बनना है, हम सभी लोग जानते हैं ओलंपिक्स के अंदर सिल्वर मेडलिस्ट हैं और मणिपुर से तो बिलोंग करती करती हैं, और अभी हाल ही में एक बैंक ने उनको अपना एम्बेसडर भी चुना है। चलिए अच्छा नेक्स्ट पे आइए, Steeplechase is a term जो कौन से sports के अंदर इस्तेमाल होता है? तो ये हॉर्स राइडिंग के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट देखो, डमी।
डमी समझते हो क्या होता है? डमी का मतलब होता है which is not real. Okay, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ई वोटिंग सिस्टम जो है वो तेलंगाना के अंदर किया जाएगा, पहले उसे डमी फॉर्म में किया जाएगा बीस अक्टूबर को। तो डमी का मतलब क्या है? This is a trial base, है ना, मतलब which is not true. तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ये है फुटबॉल के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए यहाँ पे शफल सूट ट्रम्प, अरे बाबा रे ट्रम्प, हाँ, इनका इस्तेमाल कौन से sports के अंदर किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर बनेगा ब्रिज जो sports है उसके अंदर इसका इस्तेमाल करते हैं। Next, who won tenth Italian Open title two thousand twenty one? देखिए इटालियन है, इसको आई कर दो कैपिटल, इटालियन टाइटल। इसका करेक्ट आंसर क्या है? नोवाक, राफेल, डोमिनिक या फिर स्टेफेनोस। इसका आंसर बनेगा Rafael Nadal is the right answer. अगर मैं तुमसे ये कहूँ नडाल के बारे में तो ये ध्यान रखिएगा नडाल जो है वो टोटल यहाँ पे कितने मैचेस अपने जीत चुके हैं, तो वन थाउजेंड मैचेस को ये अपने जीत चुके हैं। कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो ये स्पेन से बिलोंग करते हैं। स्पेन की कैपिटल क्या है? मैड्रिड है। क्यों मैंने यहाँ पे इसकी कैपिटल बताई? क्योंकि यहाँ पे आपको United Nation World Tourism Organisation का हेडक्वार्टर देखने को मिलता है। और अभी हाल ही में क्या हुआ था? World Tourism Day twenty seventh of September को मनाया गया था। अगला सवाल, who won the first cricketer who has hit six sixes in an over in O D Is? In O D Is यानी कि जो आपके वनडे मैचेस होते हैं उसके अंदर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Herschelle Gibbs is the right answer. अच्छा, अगर मैं आपसे ये कहूँ युवराज सिंह, तो क्या इन्होंने ओ डी आई में किया था या टी ट्वेंटी में किया था? कमेंट बॉक्स के अंदर आंसर मारिएगा इसका। अगला, who among the following women cricketer was the first who has scored ten thousand run in the international cricket format? इसके अंदर ओ डी आई भी है, टेस्ट भी है और टी ट्वेंटी भी है। तीनों को ऐड ऑन करके इतने रन इन्होंने बना लिए। ये कौन है? ये हो जाएंगी the one and only Mithali Raj. अच्छा, मिताली राज के नाम के साथ में ये भी ध्यान रखिएगा कि अभी हाल ही में आपने नाम सुना होगा स्मृति मंधाना का। बहुत सारे लोगों की फेवरेट भी होंगी स्मृति मंधाना। स्मृति मंधाना वो प्लेयर हैं जिन्होंने अभी हाल ही में day and night test match में पिंक बॉल के साथ में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अभी सेंचुरी बनाई थी और पिंक बॉल के साथ में सेंचुरी बनाने वाली पहली फीमेल बन गई हैं। अगर मेन की कैटेगरी में पूछा जाएगा तो आंसर विराट कोहली बनेगा। चलो नेक्स्ट पे आओ। Who has become the first Indian fencer to qualify for the Tokyo Olympics Games? कौन थी भैया? तलवारबाज, नाम तो याद होगा ना, Bhavani Devi was the right answer. अगला सुनिएगा, He was the uh, sorry, who was the first Indian women to get the Olympic medal? अब देखो यार, ओलंपिक मेडल इंडिया में कौन से प्लेयर के पास में सबसे पहले आया था?
ठीक है, बचे तीन नाम। अब देखो आरती शाह जो है ये तो यार स्विमर है, है ना, ये आपको पता ही है। सानिया मिर्ज़ा आ, आ, हो ही नहीं सकता, I mean to से <laughs> ऐसा अभी तक हमने पढ़ा नहीं है इसलिए नहीं हो सकता, मतलब होने को तो कुछ भी हो सकता है। इसका आंसर क्या मिलेगा? Karnam Malleswari is the right answer. And ये क्वेश्चन यूपी पीईटी के पेपर में पूछा गया था, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, इनकी बात करें तो भैया वेट लिफ्टिंग के साथ में नाम जुड़ा है और अभी हाल ही में दिल्ली के अंदर इनको किसी पोस्ट पे बैठाया गया है, उस पोस्ट का नाम कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताओ, ठीक। अगला सवाल, कहा जा रहा है एशियन गेम्स ईयर दो हज़ार दस में फर्स्ट इंडियन रोवर जिसने गोल्ड मेडल जीता था, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बजरंग लाल जी के द्वारा जीता गया था। अगर आपसे एशियन गेम्स पूछे जाएंगे तो दो हज़ार अठारह वाले जो हैं ये कहाँ पर हुए थे? जकार्ता के अंदर हुए थे। और अगर कहा जाए कि अभी वाले कहाँ पर होने हैं तो इसका करेक्ट आंसर मुझे बताना पड़ेगा। एशियन गेम्स कहाँ पे होने? चाइना के अंदर होंगे, ध्यान रखना इस बार के, भूल मत जाइए इसको। चलिए अच्छा, आगे बढ़ते हैं भैया। अगला सवाल, नीरज चोपड़ा। अरे भाई साहब आजकल तो भैया खतरनाक, मतलब जहाँ यूट्यूब खोलो, जो भी मैगजीन का पेज देख लो, हर जगह पे आपको नीरज चोपड़ा ही नज़र आ रहे हैं। इसी को तो कहते हैं तरक्की, इसी को कहते हैं तरक्की, समझ रहे हैं। लेकिन ये तरक्की हासिल करने के लिए बंदे ने मेहनत भी बहुत करी है। तो जब आप मेहनत करते हो तो आपको लगता है यार अरे मेरा फेसबुक छूट गया, अरे मेरा व्हाट्सएप छूट गया, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि आगे चल के जब हम कुछ हासिल कर लेंगे तो यही फेसबुक, यही व्हाट्सएप जो है वो कहीं जाएगा नहीं, वो उल्टा हमारे पास आएगा और पता नहीं कितने मैसेजेस आएंगे उसके ऊपर हमारे पास। तो यार लाइफ में कुछ अचीव करने के लिए you have to face the struggle. Struggle आपको झेलना ही पड़ेगा, आप उससे बच नहीं सकते हो। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? बताना ही नहीं है, बताने की ज़रूरत ही नहीं है मुझे यहाँ पे। सवाल देखते ही आपको तुरंत इनके बारे में सारी बातें एक के बाद एक याद आनी चाहिए, क्योंकि मैंने आपको सारे पॉइंट्स ये पढ़ाए हुए हैं, चारों के चारों पॉइंट आपके पढ़े हुए पॉइंट्स हैं। अगला, Olympic medalist Bajrang Punia and Ravi Dahiya, very famous name. सवाल में कहा जा रहा है कि ये कौन से sports के साथ में जुड़े हैं। अरे भैया ये नाम भी कुछ पूछने का नाम है तो हम सब जानते हैं, रेसलिंग के साथ में नाम जुड़ा हुआ है। इनकी स्टेट याद रखिएगा, that is Haryana. अगला सवाल, International Shooting Sports Federation Blue Cross the first Indian to receive, पहले भारतीय कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अभिनव बिंद्रा। और ये ध्यान रखिएगा भारत के लिए गोल्ड मेडल याद है ना किसमें? शूटिंग के अंदर सबसे पहला गोल्ड मेडल भारत के अंदर यहीं से आया था। ओके चलो, तो मैंने आपको सारे के सारे जितने अभी दो हज़ार इक्कीस के लिए इम्पॉर्टेंट थे मैंने आपको सारे के सारे पढ़ा दिए हैं। जो टर्म्स इंपॉर्टेंट थे वो टर्म्स भी मैंने आपको पढ़ा दिए। How was the session, comment box में लिखिएगा।
इसके अलावा आपका नया बैच गाइज स्टार्ट होने जा रहा है आज से, तेरह तारीख से। ये जो बैच है ये आपके हर एग्जाम को कवर करता है, एस एस सी हो, सी डी एस हो, एन डी ए हो, स्टेट पी एस सी है, लाइक लेखपाल है, आर ओ है, एनी एग्जामिनेशन, क्योंकि इसके अंदर आपको G S, math, English, reasoning पढ़ाई जाती है। और इसी बैच के साथ में आपको एस एस सी gd की टेस्ट सीरीज़ भी कराई जाएगी। ये जो टेस्ट सीरीज़ है ये आपके ये सारे के सारे एजुकेटर्स आपको क्लास के अंदर ही सॉल्व करवाएंगे, यानी कि बैच बैच के साथ में टेस्ट सीरीज़ भी आपको मिलेगी। अच्छा, इस बैच की जो फ़ी है वो आपको बता दें, ये फ़ी आपकी करीबन इतनी है, ठीक है। इसके ऊपर जब आप कोड लगाओगे कृति टेन, तो ये फ़ी आपकी कितनी हो जाएगी, टेन परसेंट कम हो जाएगी। फिर इसके ऊपर आपने स्पेशल क्लास जो किए होंगे उसके कॉइन्स होंगे, उसको भी लगा दोगे, तो करीबन ये जो फ़ी है ये इतनी जाके बनेगी। लेकिन ये जो फ़ी है ना, ये सिर्फ एक साल की नहीं है, क्योंकि जब आज की तारीख में आप इस बैच को ज्वाइन करोगे तो यही बैच जो है ये आपको चार महीने का एक्सटेंशन देगा, और अगर आपने दो साल के लिए ज्वाइन किया तो ये आपको आठ महीने का एक्सटेंशन प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, this offer is valid till today, यानी कि ये जो फ़ी है ये कितने टाइम की है, एक साल और चार महीने, यानी कि टोटल फोर्टीन मंथ्स का टाइम पीरियड। क्या गजब मैथ लगाई है ना, इतनी मैथ में ही हम तो खुश हो जाते हैं, हमारी तो मैथ इतनी सी है। खैर, इसके अलावा बहुत सारे फीचर्स हैं, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि आपका जो कॉम्बैक्ट है ये कॉम्बैक्ट भी आपको मिलता है। एक करोड़ तक की आपको स्कॉलरशिप यहाँ पे मिलेगी, हर संडे को आपका एक कॉम्बैक्ट होता है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो इन बैचेस को ई एम आई के थ्रू भी ज्वाइन कर सकते हैं, ई एम आई पेमेंट के थ्रू भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। कोड वही रहेगा कृति टेन। चलिए तो मिलते हैं आप लोगों से कब, कल सुबह six forty five A M sharp live, और सुबह पाँच बजे का क्लास मिस मत करिए। टिल then खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, bye bye and take care.